हेलो, नमस्कार। Sangeetanjali Music School में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। मैं ajay jha। आज मैं इस वीडियो में जो संगीत शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं और जो संगीत के विद्यार्थी हैं उनके लिए कुछ विशेष बातें मैं बताना चाहता हूं और बहुत ही ध्यानपूर्वक समझें इन बातों को। इनमें कुछ बातें बहुत ही नॉर्मल लगता है, परंतु हमारे संगीत शिक्षा के लिए और हमारे संगीत भविष्य के लिए बहुत ही आवश्यक है। और ये केवल विद्यार्थी के लिए नहीं है, बल्कि उनके अभिभावकों के लिए भी है, पेरेंट्स के लिए भी। संगीत की सुदृढ़ और स्वच्छ शिक्षा पाने के लिए छात्रों को या अभिभावकों को गुरु का जो चयन करना चाहिए वो भावुकता में आके नहीं करना चाहिए। दोस्ती में या जान पहचान में गुरु का चयन नहीं किया जाता है। गुरु का चयन जब भी करते हैं तो बहुत ही बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। गुरु, और मैं ये खास करके उन स्टूडेंट्स के लिए या उन अभिभावकों के लिए मैं ये कह रहा हूं जो अपने बच्चों को संगीत में एक सुदृढ़ स्थान दिलाना चाहते हैं, जो अपने बच्चों को या जो भी संगीत में कुछ बहुत अच्छा करना चाहते हैं। क्योंकि देखिए, अगर हम कहीं भी सीखते हैं, समय तो लगता ही है, आप प्रैक्टिस भी अपना करते हैं, परंतु कई एक बार क्या होता है कि अगर सही दिशा नहीं है तो बहुत मेहनत करने के बाद भी हमें प्राप्त कुछ भी नहीं होता है। और ये मैं अनुभव से कह सकता हूं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स आए हैं और आते रहते हैं जो वर्षों से म्यूजिक सीख रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी सही कहूं तो कहीं नहीं पहुंचे हैं। उनकी स्थिति एक ऐसे स्टूडेंट्स की है जो लगभग नील है, उन्हें कुछ भी लगभग नहीं आता है।
तो ये हमें जानना आवश्यक है कि गुरु का जब हम चयन करते हैं तो उसमें दोस्ती, जान पहचान, भावुकता, इन सब बातों से परे हटकर, अलग हटकर आप अपने बच्चे के भविष्य के विषय में सोच करके फैसला करें। क्योंकि देखिए, जब आप अपने बच्चे को किसी गुरु के पास ले जाते हैं, उसके दूसरा, उसका दूसरा एक उदाहरण मैं देना चाहता हूं। आप अपने बच्चे को बहुत अच्छा कराना चाहते हैं, पैसा चाहे जो भी लगे, आप क्यों एक नामवर स्कूल में बच्चे को डालना चाहते हैं? जैसे हमारे यहाँ बहुत सारे स्कूल्स हैं जो बहुत ही नामवर हैं, जिनके यहाँ से जो प्रोडक्ट निकलता है वो निश्चित रूप से अपने जीवन में सफल होकर के निकलता है। तो आप उसी तरह के इंस्टीट्यूशन को चुनते हैं। ऐसा क्यों चुनते हैं? क्यों नहीं आप अपने जान पहचान और दोस्ती के कारण या अपने कोई रिलेटिव्स किसी स्कूल में हैं या कॉलेज में हैं, इसीलिए आप अपने बच्चे को अपने आसपास के किसी, किसी भी स्कूल में डाल, डाल देते हैं। और ये स्पेशली मैं पहले भी बोला, ये स्पेशली उन अभिभावकों के लिए है जो सक्षम भी हैं और अपने बच्चे को सही मायने में अच्छी दिशा देना चाहते हैं, जो उसके भविष्य को सही मायने में बनाना चाहते हैं। कुछ लोग होते हैं जो म्यूजिक सीखते हैं बस ऐसे ही टाइम पास के लिए, उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, कहीं भी सीखें आप, कोई फर्क नहीं पड़ता। दस साल लग जाए, पाँच, पाँच साल लग जाए, पंद्रह साल लग जाए, बीस साल लग जाए। मैं ऐसे लोगों को भी देखा हूं जो बीस बीस साल, पच्चीस पच्चीस साल म्यूजिक से जुड़े हुए हैं और उन्हें कुछ भी नहीं आता है सही ढंग का। वो सही मायने में सुर में नहीं गा पाते हैं, रिदम बजाते हैं, Tabla बजाते हैं, उन्हें सिंपली, आ, जो सिंपल, आ, जो कंपनी, कंपनी करते हैं, हम संगत करते हैं, सिंपली संगत तक सही ढंग से नहीं आता है। बीस बीस साल, पच्चीस पच्चीस साल की बात मैं कह रहा हूं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम जब शुरू करते हैं, प्रारंभ करते हैं, तो हमारा चयन कहाँ पर सीख रहे हैं, किससे सीख रहे हैं, ये हम सही दिशा में नहीं चेक करते हैं। इसीलिए सभी अभिभावकों से और उन स्टूडेंट से मैं यही कहूँगा कि जब आप गुरु चयन करते हैं, सोच समझ कर करें। और पहले भी मैं कई एक वीडियो में बोला हूं, जब आप कहीं पर सीखते हैं तो साल दो साल तो गिनती नहीं किया जा सकता है, लेकिन अगर साल में दो साल में आपको म्यूजिक समझ में नहीं आना शुरू हो रहा है, आप सही ढंग से स्वर नहीं ले पा रहे हैं, सही ढंग से आप गा नहीं रहे हैं, तो आप समझ लीजिए कि आप अंधकार में हैं, समय आपका बर्बाद हो रहा है।
उसके बाद क्योंकि ये क्या होता है, मैं गुरु में बहुत सारे ऐसे गुरु होते हैं जिनके डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स होते हैं। वाचाल, ज्यादा बहुत बोलने वाला, अभिमान से भरा हुआ और अपने बारे में प्रैक्टिकली ज्ञान ना होते हुए भी बहुत बोलना, अपनी प्रशंसा करते हुए थकते नहीं ऐसे लोग। ऐसे गुरुओं से बचना होता है। और उससे भी अधिक जो महत्वपूर्ण है वो है दुष्चरित्र। जब आप गुरु से मिलते हैं तो गुरु का चरित्र कैसा है इसे भी पता करने की कोशिश करें। लड़कियों के प्रति, पुरुषों के प्रति, या ऐसे भी एक जनरल तरीके से भी, जैसे बहुत सारे शिक्षक होते हैं जो हर हमेशा नशा में चूर होते हैं, हर हमेशा शराब पिए होते हैं या हर समय उस तरह के मूड में होते हैं, कोई ना कोई ड्रग्स और कोई ना कोई व्यसन उनके जीवन में बहुत अधिक होता है। ऐसे गुरुओं से भी बचना चाहिए लोगों को, क्योंकि जब हम गुरु के संगत में होते हैं तो गुरु, गुरु का जो जीवनचर्या होता है, जी, गुरु जिस तरह से आ, काम करते हैं, उनका असर स्टूडेंट्स पे भी पड़ता है। जैसे कहते हैं ना, एक बंदिश है, राग यमन में बंदिश है, गुरु ना माने तो गुण नहीं आवे, शरण गहे गुरु की ढब। ये एक पंक्ति है जो ये समझाता है कि जब आप गुरु के पास होते हैं तो गुरु की ढब, गुरु की तरह अपने जीवनचर्या को बनाना चाहिए। तो ऑब्वियसली अगर गुरु शराब पीता है तो स्टूडेंट्स भी जो है वो ये समझेगा कि शराब पीना अच्छी बात है। जैसे मैं आ, किसी व्यक्ति से सुना, एक अच्छे कलाकार हैं और उनसे वो सिगरेट पी रहे थे, तो किसी ने प्रश्न कर दिया, एक यंग बच्चा जो उसका फ़ैन था, जो कि बहुत पसंद करता था उसकी गायकी को, और <clears throat> सिगरेट पीते हुए देखा उसे, तो उससे पूछा कि आप ये सिगरेट पीते हैं, ये गले को ख़राब नहीं करता है क्या? तो वो कलाकार बताया कि सिगरेट पीने से ये होता है कि थोड़ा सुरूर सा आ जाता है।
और इसीलिए फिर गाने में आनंद आता है, अच्छा लगता है और अच्छी गायकी हो पाती है। बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत है। और गलत ही नहीं, गंदी बात है। ऐसा कभी नहीं होता। सिगरेट से जो नुकसान होता है वो तो शरीर के लिए नुकसान होता ही होता है, और सुरूर उससे नहीं, सुरूर प्रैक्टिस से होता है और समझ से। संगीत को जितना अधिक आप समझते जाएंगे, जिस डायरेक्शन में आप समझते जाएंगे, उस डायरेक्शन में आपका सुरूर उतना ही बढ़ता चला जाएगा। अगर आप classical में हैं और classical की ओर आप गहराई से जा रहे हैं तो एक समय आएगा, और अच्छा रियाज कर रहे हैं, ईमानदारी से रियाज कर रहे हैं, तो एक समय आएगा जबकि आपको classical में ही एक शुरू सुरूर सा आने लगेगा। इतना नशा होगा आपको classical का कि आप जब गाएंगे तो आपको बहुत ही आनंद आएगा, और केवल आपको आनंद नहीं आएगा बल्कि लोगों को भी आनंद आएगा आपके गाने का। संगीत में तो सुरूर ऐसे ही है, उसे किसी नशा की जरूरत नहीं होती है, लेकिन ये नशा तभी होता है जब सुर की समझ अच्छी होती है। बहुत सारे बेसुरा गाने वाले लोगों को भी सुरूर बहुत होता है, लेकिन वो सुरूर स्वर का नहीं होता है, बल्कि वो अभिमान का सुरूर होता है। अभिमान भी एक नशा है। वो अपनी गायकी को ही, चाहे वो बेसुरा गा रहा हो चाहे बेताला गा रहा हो, लेकिन उसके अंदर इतना अभिमान भरा होता है उस चीज को लेकर के कि वो अपने में ही नशा में चूर रहता है। उसको कहते हैं अभिमान के नशे में चूर रहना। तो ये समझना बहुत जरूरी है कि गुरु का चरित्र कैसा है, गुरु संगीत को किस प्रकार देखता है, क्लास में या समाज में गुरु की दृष्टि कैसी है। इन सब बातों पर रिसर्च करके अपने बच्चे को गुरु के पास भेजना चाहिए, क्योंकि गुरु का अर्थ बहुत ही गहरा होता है। आज के समय में आप देख सकते हैं, यही कमी के कारण, इसी कमी के कारण हमारे यहां संगीत के गुरु को तो छोड़ दें, जो भक्ति के गुरु हैं, जो सदगुरु कहलाते हैं, उनकी भी स्थिति अभी ऐसी हो रही है जो हम पहचान नहीं पाते हैं। और जब भंडा फूटता है तो भांडा फूटने के बाद हमें पता चलता है कि ये गुरु ऐसा था, वैसा था। यहाँ तक कि उसे ऐसे गुरु तक को, सदगुरु तक को, किसी को, किसी की हत्या कर देने में भी कोई संकोच नहीं होता है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल अभी हमारे समाज में है, जिसके कारण कई एक बार मेरे दिमाग में आता है कि मैं इस तरह से बात होनी चाहिए लोगों के बीच, या सरकार को कुछ ऐसा करना चाहिए कि गुरुडम को समाप्त कर दिया जाए। क्योंकि जितना मेरा अनुभव है, मुझे नहीं लगता है कोई भी सदगुरु, जिसे हम सदगुरु कहते हैं, ऐसा कोई सदगुरु होता है। और ये मैं शास्त्रों की बात भी मैं कह सकता हूं आपको कि शास्त्रों में भी बताया गया है कि सदगुरु ऐसा था वैसा था। मैं समझता हूं ये सब कहानी है, कहानी के अलावा कुछ भी नहीं है। खैर, ये टॉपिक ही बिल्कुल अलग है, इसे हटा दिया जाए। मैं संगीत की बात कर रहा था, तो संगीत में भी गुरु को ढूंढने की जरूरत है। गुरु के चरित्र को, सब कुछ को समझ करके गुरु करना चाहिए, क्योंकि संगीत साधना है, संगीत पूजा है। संगीत केवल एंटरटेनमेंट जो आज हम कह रहे हैं वो नहीं है। इसी, इसी एंटरटेनमेंट के कारण जब संगीत को इस दृष्टि से देखा जाता है और इस दृष्टि से ही उसे जीवन में लिया जाता है, तो संगीतज्ञ को भांड कह देते हैं, जबकि संगीतज्ञ भांड नहीं है। संगीतज्ञ वो नहीं है जो एंटरटेन के लिए कुछ भी करता हो, जो आज हमारे समाज में बहुत ही खुल करके हो रहा है। संगीत की जो ऊंचाई है, संगीत की जो प्रतिष्ठा है, वो सब समाप्त होता जा रहा है धीरे धीरे। तो इन बातों पर ध्यान देना आवश्यक है कि जब हम संगीत सीखने जाते हैं, संगीत के गुरु के पास जाते हैं, तो किस तरह का गुरु करें, उसके संगीत की गहराई क्या है, संगीत की समझ क्या है, संगीत की, संगीत का दृष्टिकोण क्या है, व्यक्ति के प्रति क्या दृष्टिकोण है, उसका अपना चरित्र कैसा है, उसका अपना प्रैक्टिस कैसा है, वो संगीत की साधना को किस प्रकार करता है, ये उनके जीवनचर्या में शामिल होता है। और जब आप वो देखते हैं तो देखने के बाद आप समझ सकते हैं कि जो व्यक्ति है जिसको हम गुरु बनाने जा रहे हैं, वो संगीत को किस स्थिति में ले रहा है, संगीत को किस तरह का मानता है, संगीत के प्रति उसका जो लगाव है, संगीत के प्रति जो उसकी धारणा है, वो किस तरह की है।
इसीलिए मैं बहुत बार कहता हूं कि संगीत एक व्यवसाय बन करके रह गया, इसे इससे बाहर निकालना होगा। परंतु वो तभी संभव है जब आप भावुकता त्याग कर, समझ करके गुरु करें और बहुत ही धैर्य से संगीत को सीखें। और गुरुओं से भी यही आग्रह होता है मेरा हर हमेशा कि अगर आप सही गुरु हैं तो आप जब किसी भी विद्यार्थी को सिखाते हैं तो केवल शुल्क के लिए ना सिखाएं। आप फीस लें, निश्चित रूप से आपको फीस लेना होगा क्योंकि आप, आपका परिवार है, घर है, आपको बिल्स पे करने हैं, बच्चे हैं, पढ़ाई लिखाई है, खाना पीना सब कुछ है, तो निश्चित रूप से आप फीस लें। लेकिन फीस लेने के बदले में स्टूडेंट्स को बहुत ही ईमानदारी से संगीत सिखाएं। और ये ईमानदारी तभी सामने आएगी जब जिस चीज की शिक्षा, जो संगीत, जिस लेवल का संगीत हम आज 15-15 साल, 20-20 साल में सिखाते हैं, जब हम उसे 5 साल में कंप्लीट करने लग जाएंगे, 6 साल में, 7 साल में कंप्लीट कर लग, लग, करने लग जाएंगे। कहने का मतलब आप इतनी ईमानदारी से उन्हें टेक्निक के थ्रू म्यूजिक सिखाएं जिससे कि बच्चा जल्दी से जल्दी म्यूजिक को समझ पाए, क्योंकि रियाज बहुत चाहिए म्यूजिक में। हमारे संगीतज्ञ बहुत पहले कहा करते थे पुराने समय में कि संगीत, संगीत के लिए कम से कम 300 साल का जीवन होना चाहिए। 100 साल सीखने के लिए, 100 साल प्रैक्टिस करने के लिए और फिर 100 साल प्रस्तुतिकरण के लिए। ऐसा हमारे बुजुर्ग संगीतज्ञ जो पहले हुए हैं वो लोग इस तरह से कहा करते थे, परंतु ऐसा संभव भी नहीं है और ऐसा जरूरी भी नहीं है। मैं एक बात हर हमेशा कहता हूं अपने वीडियो में, अगर साइंस आज से 40 साल पहले, 50 साल पहले मिट्टी पर, धरती पर था, तो अभी साइंस आसमान में है। लेकिन आज से 100 साल पहले, 50 साल पहले अगर संगीत, म्यूजिक आसमान में था, तो अभी संगीत धरती पर है और रात दिन नीचे गिरता जा रहा है। और ये इसलिए होता है, इसके कई एक कारण हैं, बहुत सारे कारण हैं। लालच, नेम फेम करने की, करने का लालच, धन कमाने का लालच, और भी बहुत सारी चीजें इसके साथ जुड़ा हुआ है। केवल इस कारण से हम संगीत के पूरे संगीत को गिराते चले जा रहे हैं और हम सोच नहीं पा रहे हैं। हमें ये, हम ये नहीं सोचते हैं कि हमारे आने वाली पीढ़ी संगीत से वंचित रह जाएगा। जैसा कि मैं पहले भी बोला हूं आपको कि कुछ म्यूजिशियंस और कुछ सब्जेक्ट, जैसे सारंगी, सारंगी एक बहुत बड़ा विषय है जिसके विषय में मैं बोला हूं कि सारंगी के जो शिक्षक होते थे उनके कुछ धारणा के कारण आज सारंगी उस स्थिति में नहीं है जिस स्थिति में उसे होना चाहिए, जबकि सारंगी बहुत अच्छा साज है म्यूजिक के लिए, लेकिन उसकी स्थिति वैसी नहीं है। हमारे पास उतने सारंगी वादक क्यों नहीं है? संगीत के, संगीत की दुनिया में जितने प्रोडक्ट्स होने चाहिए सारंगी के, नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे जो उस्ताद हैं वो संकुचित विचार के हैं। उनका सोचना आज 100 साल से 200 साल से जो ये संकुचित विचार चलता चला जा रहा है कि अगर हमें सिखाना है तो हम केवल अपने परिवार के बच्चे को सिखाएंगे, जिसके कारण और बच्चे पैदा नहीं हो पाते हैं और बच्चे सारंगी में बहुत अच्छा नहीं कर पाते हैं। सीखना एक अलग चीज है, तकनीकी तरीके से सीखना एक अलग चीज है। आप कभी भी ध्यान दें, अगर आप थोड़ा सा स्टडी करें इस पर, मेरी बातों को बस केवल ये सुन करके दिमाग में ना बिठाएं, लेकिन आप खुद स्टडी करके देखें। एक कलाकार जो ट्रेडिशनल कलाकार रहा है, जिस, जिस परिवार में या जिन उस्तादों के पास संकुचित विचार रहे हैं, आप देखेंगे उनके बच्चे बड़े ही तकनीकी तरीके से तैयार होते हैं, बड़े ही तकनीकी तरीके से गाते हैं, बजाते हैं, हर काम करते हैं। लेकिन जो दूसरे बच्चे होते हैं, इवन म्यूजिक में वो नाम भी करते हैं, गाते भी हैं, बजाते भी हैं, सब कुछ करते हैं, रेडियो से जुड़े होते हैं, टीवी से जुड़े होते हैं, लेकिन उनके, उनकी गायकी, उनके बजाने का तरीका तकनीकी नहीं हो पाता है उतना, क्योंकि जो जिस तकनीक से सीखना चाहिए वो उस तकनीक से नहीं सीख पाता है।
इसीलिए आवश्यक है कि हम गुरु चयन जब करते हैं तो बहुत समझ करके गुरु चयन करें, तभी आपकी तैयारी तकनीकी होगी। और मैं हर हमेशा कहता हूं, म्यूजिक सीखने में 20 साल 15 साल नहीं लगता है, 5 साल अगर आप में जुनून है, आप अच्छा करना चाहते हैं, प्रैक्टिस के लिए तैयार हैं, तो मैं कहता हूं 5 साल, 5 साल में आप एक अच्छे कलाकार बन सकते हैं। लेकिन धैर्य से, प्रॉपर तरीके से, तकनीकी तरीके से सीखना होगा। तो आज मैं यहीं समाप्त करता हूं। और भी बहुत सारी उपयोगी बातें हैं। मैं इस वीडियो का नाम ही देता हूं संगीत छात्रों के लिए उपयोगी बातें, पार्ट 1, और इस तरह से पार्ट 2 करके मैं हर विषय पर बात करूंगा। और आप हर एक वीडियो को पूरी तरह सुना करें, ये नहीं कि थोड़ा सा सुन लिए। और कमेंट्स भी लोगों के आते हैं कि बहुत अच्छा गुरुजी, आपने बहुत अच्छा बताया, बहुत ही सही बात है, लेकिन उसमें से बहुत अधूरी बातें वो सुनते हैं, थोड़ा सा सुन लेते हैं, छोड़ देते हैं, क्योंकि बातें हैं वो लेक्चर है, तो लेक्चर को सुनने में निश्चित रूप से लोग पीछे रह जाते हैं, जबकि इसका बहुत महत्व है हमारे जीवन में। तो इसीलिए आप इसे ध्यान से सुने। बहुत सारे पार्ट्स मैं इसमें दूंगा आपको। सबसे पहला पार्ट ये है गुरु चयन, ये पार्ट 1 है गुरु चयन। तो आप इस पर ध्यान दें और इस हिसाब से आप म्यूजिक में आगे बढ़ें, तो निश्चित रूप से सफलता आपको मिलेगी। ठीक है, फिर दूसरे वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ये भी मैं अंत में कहना चाहूँगा कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आपको अपलोड होने वाले वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन भी मिलेगा आपको, और आप जान पाएंगे कि क्या है, क्या आया है उसमें, तो आप बहुत लाभ उठा सकेंगे। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।